भारत आज अंतरिक्ष विज्ञान के शेत्र में इतिहास रचने जा रहा है। भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानि की स्रूनी आज चंद्रियान दो को चंद्रमा की सत्य पर उतारेगा। सौफ्ट लेंडिंग के जरिए यान धीरी और स्रक्षित तरीके से चांद के दक्षिनी ध्रूप पर लेंड करेगा। बता दें कि लेंडिंग की जिम्मदारी विक्रम लेंडर की है। चंद्रियान दो को लॉंच करने के लिए इस रो ने अपने सबसे ताकतवर रॉकेट जियसल्वी मार्क 3 का उप्योग किया है। जो कि क्रायोजानिक उंजन से संचालित होता है। इसके जरीए अंतरिक्ष एजिंसी ने और्बिटर विग्यान लेंडर प्रग्यान रोवर को भीचा किया है। बता दें कि और्बिटर चांद की परिक्रमा करेगा जिसका वजन 2.4 डन है। जबकी लेंडर से यान चंद्रमा की सतह पर उतरेगा रोवर को तैनात करेगा। इस रों ने चंद्रियान में 2 के लेंडर का विक्रम रखा है। द्रसल ये नाम डौक्टर विक्रम सारा भाई की नाम पर दिया गया है। इसका मकसद विक्रम सारा भाई को श्रधान जली अद्पित करना है मालू हो सारा भाई को भारती अंतरिक्ष का रिक्रम का जनक माना जाता है विक्रम का वजन 1471 किलोग्राम है ये करीब 650 वाट बिजली जनरीट कर सकता है इसे चांद में एक दिन तक काम करने के लिए तहट तयार किया गया है बता दें कि चंद्रमा का एक दिन प्रत्वी के चोहदर दिन के पराबर होता है विक्रम लेंडर बंगलूर के पास इस्थित्रो के सेंटर से संपर्क कर सकता है साथ ही इसमें प्रग्यान रोवर और और्बिटर से भी संपर करने की शम्ता है बता दें कि विक्रम का वजन एक दिशमलव चार टन है जो 27 किलोग्राम के प्रग्यान को चंद्रमा के दक्षिंध्रों पर दो क्रैटरों के बीच उची सता पर उतारेगा इसरों ने भारती परंपरा से प्रेरित होकर रोवर का नाम प्रग्यान रखा है ये नाम संस्कृत भाषा से लिया गया है इसरों ने बदाया कि प्रग्यान का अर्थ बुद्धी मता होता है प्रग्यान रोवर चांद की सतर पर अपनी बुद्धी मता का परीचे देगा साथ ही वो वहाँ कई चीजों का पता भी लगाएगा रोवर सोर उगजा से संचालित होगा इसमें छे पहिये लगाएगा है जिसकी मदद से ये एक सेंटिमीटर प्रती सेकंड की गती से आगे बढ़ेगा और करीब पांच सो मीटर की दूरी तै करेगा रोवर चांद पर कैमिकल विश्टेशन करेगा और ये डाटा लेंडर को भेजेगा लेंडर के जरीए ये डाटा इस्टो के अंतरिक्ष स्टेशन तक पहुचेगा बदा दें कि पहला चंदरियान दस साल पहले लांच कर दिया गया था जिसके बाद चंदरियान दो के लिए रिसू जिसके बाद चंद्रियान 2 के लिए रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकोस मॉस ने नवंबा 2007 में इस प्रोजेक्ट में जुडने और इसके लिए लेंडर बनाने की बात कही थी जिसके बाद 2008 में सरकार की और से इस्रो को इस मिशन के लिए नुमती मिली और 2009 में इसके डिजाइन तयार कर ले गई वर्ष 2012 में लॉच्चिंग तैय की गई लेकिन कुछ कारणों के चलते ही से टाल दिया गया इसके बाद जनवरी 2013 में लाउंचिंग फिर ताय की गई लेकिन रॉस कॉसमोस लेंडर नहीं दे पाए और लाउंचिंग 2016 तक तल गई हाला कि रूसी एजेंसी ने 2015 में इस प्रोजेक्ट से हाथ खीच लिए इसके बाद इसरों ने खुद स्वदेशी लेंडर रोवर विक्सित किया और लाउंचिंग मार्च 2018 तै की गई लेकिन कुछ टेस्ट के लिए लाउंचिंग अपरिल 2018 और फिर अक्टूबर 2018 तक ताल दे गई भही इसरों ने जून 2018 में फैसला लिया कि कुछ जरूरी बदलाओ करके चंद्रियान दो की लाउंचिंग जनवरी 2019 तै की गई फिर भी तारिक आगे बढ़ा कर फरवरी 2019 की गई अप्टिल 2019 में भी लाउंचिंग की बाद सामने आई थी पर हुई नहीं जिसके बाद 15 जुलाई को लाउंचिंग किया चाना था लेकिन तक्निकी कारणों से नहीं हो पाया जिसके बाद 22 जुलाई को इस मशिन की सफ़र लाउंचिंग हुई चंद्रियान दो का कुल वजन 3850 किलोग्राम है जिसमें से ओर्बिटर का वजन 2389 किलोग्राम लेंडर का 1471 किलोग्राम और रोवर का 27 किलोग्राम है यान में कुल 14 पैलोड लगाए गए हैं जिसमें 13 भारतिय आठ ओर्बिटर तीन लेंडर तथा दोरोवर हैं लेंडर में एक पैलोड नासा का भी है बता दे कि इस रो ने चंद्रयान 2 के लिए महत्वपून पैलोड के A-Band Radar Altimeter तयार विक्सित किया है यह पैलोड चंद्रया है जिसे स्वदेशी तकनीक से एहमदाबाद के अंतरक्ष अनुप्रयोग ने तयार किया है मिशन में इसकी खास भूमी का है यह यांद चांद पर पानी की सबूत खोजेगा अगर ऐसा होप आता है तो अंतरक्ष विज्ञान शेतर में बड़ी सफलता होगी चांद पर पा कर सकेगी इसके लावा यहां पर जो भी मिनरल्स पाए जाएंगे उनका उप्योग भविश के मिशन में किया जा सकेगा साथी चांद पर बर्फ की खोज हो पाती है तो भविश में इहां इंसानी बस्तियां पसाई जा सकेगी चंद्रियान दो यहां पर खनीजों की खोज करेगा सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन फोर मोर अप्डेट्स